फ्रेंड्स, rice facial के बेनिफिट्स कौन नहीं जानता होगा, फिर चाहे वो राइस वाटर हो या स्क्रब, हर एंगल से यूज़ करने पर यह हमारी स्किन को ग्लोइंग और वाइटनिंग लुक देता है। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होममेड rice facial जो आपकी स्किन को देगा एकदम पार्लर जैसा फेशियल लुक। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। पहले स्टेप में हमें राइस वाटर तैयार करना है। इसके लिए आपको किसी भी ब्रांड का, किसी भी क्वालिटी का चावल लेना है। उसको एक दो बारी वॉश करने के बाद में आपको इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए छोड़ देना है या फिर मिनिमम
आधे घंटे के लिए सोक करने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद में जो हमारा राइस वाटर है वो तैयार हो जाएगा। इसको हमें छान कर अलग रख लेना है। फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का राइस वाटर हमारा निकल कर आ गया है।
इसके बाद में आप किसी भी कॉटन की हेल्प से या किसी कॉटन हैंकी की हेल्प से आप अपने चेहरे पर इसको अप्लाई कीजिए। अपने चेहरे को बिल्कुल भिगो कर इसे रखिए जिससे ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा। फ्रेंड्स, ये जो राइस वाटर होता है इसके रेगुलर यूज़ करने से हमारी स्किन का जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो कंट्रोल होता है, प्लस हमारी जो स्किन है वो acne free and pimple free होती है। बहुत अच्छा अगर आपको रिजल्ट चाहिए फ्रेंड्स तो आप कम से कम 15-20 मिनट के लिए अपने फेस को राइस वाटर से लबालब भिगो कर रखिए। नेक्स्ट स्टेप में हमें बनाना है स्क्रब। स्क्रब बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चावलों को बारीक पीस लिया है, एक अच्छा सा पाउडर इसका तैयार कर लिया है। अब एक चम्मच चावल का आटा और थोड़ा सा हनी मिलाकर हम इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे जिससे हमारी स्किन पर वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, टोटल हनी में ही इसका आपको स्क्रब तैयार करना है। हनी और चावल दोनों ही स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं और इनका जो कॉम्बिनेशन है वो तो स्किन के लिए कमाल है। डेढ़ से दो मिनट आपको करीब अपनी स्किन पर इससे मसाज देनी है जिससे आपके जितने भी डल स्किन है, जितने भी इम्प्योरिटीज़ हैं सारी साफ़ हो जाएंगी। जितने भी आपको black heads हैं, वाइट हेड्स हैं वो सारे रिमूव हो जाएंगे। आफ्टर स्क्रब आपको अपना फेस वॉश कर लेना है। अब हमें करनी है यहाँ पर अपने क्रीम फेशियल की तैयारी। यहाँ पर जो मैंने चावल यूज़ किया है ये वही चावल है जो मैंने राइस वाटर के लिए एक रात पहले सोक करने रखा हुआ था। फ्रेंड्स, ये जो चावल है वो ओवरनाइट सोक था, इसीलिए काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, इसीलिए आसानी से ये पिस जाएगा। दो तीन चम्मच चावल लेकर हमें इसका एक बहुत फाइन और एक पतला सा पेस्ट पीस लेना है, क्योंकि फ्रेंड हम यहाँ पर अपना जो फेशियल है उसको क्रीम फॉर्म में तैयार कर रहे हैं, इसीलिए आपको इसे एकदम फाइन पीसना है और करीब दो से तीन बार आपको इसे अच्छी तरह से छान लेना है। अच्छी तरह से छानने के बाद आपको इसे बिल्कुल मीडियम गैस पर एक डेढ़ मिनट के लिए पकाना है। कुछ इस टाइप की कंसिस्टेंसी हमें यहाँ पर चाहिए।
एक चम्मच बेसन और दो तीन चम्मच कोकोनट ऑयल मिलाकर हमें इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार करना है। फ्रेंड्स, हमें इसे क्रीम फॉर्म में बनाना है, इसीलिए कोकोनट ऑयल मिलाना इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे इसमें एक तरह से क्रीमी टेक्सचर आएगा और ये आपकी जो स्किन है उसको बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देगा, पूरे दिन आपकी स्किन को मॉइस्चराइज ही रखेगा। एक अच्छा सा और स्मूथ पेस्ट बनाकर हमने इसका तैयार किया है फ्रेंड। टेक्सचर आप देख सकते हो कितना स्मूथ और कितना क्रीमी फॉर्म में ये बनकर तैयार हुआ है। आपको करीब 15-20 मिनट इसको अपने चेहरे पर लगाकर मसाज करनी है। फ्रेंड्स, मैं जितने भी स्टेप आपको वीडियोस में दिखा रही हूँ आपको वो सारे स्टेप फॉलो करने हैं वन बाय वन, और आप देखोगे कि फेशियल के बाद में जो आपकी स्किन है वो एकदम से स्पंजी दिखेगी। फ्रेंड्स, करीब 15 मिनट मसाज करने के बाद इसको 10 मिनट अपनी स्किन पर आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। ये एक तरह से फेस मास्क का आपके लिए काम करेगा। जस्ट मैं आपको रिमूव करके दिखाऊंगी तो आप इफ़ेक्ट देख सकते हो मेरी स्किन पर ये कितना ग्लो कर रहा है। बिलीव मी फ्रेंड,
इससे ज़्यादा अच्छा और सस्ता फेशियल कोई हो ही नहीं सकता। भाई मुझे तो ये फेशियल बहुत ज़्यादा सही लगा, बहुत अच्छा वर्क किया है इसने मेरी स्किन पर। आप भी इसे अपने घर में बनाइए, यूज़ कीजिए, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching.